तो नमस्कार दोस्तों कैसे आप सभी लोग, हम आशा करतेuchenें कि आप सभी ठीक होंगे सबसे पहले तो मैं आप लोगों को धन्यवाद करना चाता हूं कि आप लोगों ने हमारे पीछले वीडियो को बहुत बहुत प्यार दिया और बहुत ज़्यादा आप लोगोंने appreciate किया, हमारी छोटी से कोशिश को आप लोगोंने कामियाफ बनाया, हमने देखा है कि आप लोगोंने उसको बहुत ज़्यादा शेर भी किया है तो उसके लिए बहुत आपका शुक्रियादा करना चाता हूँ, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि नेक्स्ट वीडियो में हम post repair diagnose cover करेगे तो post repair diagnose में आज का जो हमारा topic है वो post repair diagnose की समझो series जो है उसकी शुरुवात होगी क्योंकि post repair diagnose में बहुत सारे functions होते हैं और वो brand to brand और model to model change हो जाते हैं तो हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग एक proper structure के हिसाब से आपको ये training complete करेंगे जिसमें सबसे पहला आज का जो हमारा topic है post repair diagnose क्या होता है कितने type का होता है उनकी कुछ requirements होती है उन requirements को कैसे समझा जाए और उसके उपर काम करने से पहले और काम करने के बाद किन चीजों का आपको ध्यान रखना है अब post repair diagnose का मतलब क्या होता है उसको समझ लीजे post repair diagnose का मतलब वो functions होते हैं scanner के जो use होते हैं आपके जब आपने किसी काम को या गाली के अंदर जो problem थी उसको repair कर लिया है या आपने replace कर लिया है पार्ट को उसके बाद वो functions required होते हैं तो चलिए देर नहीं करते हैं आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले हमको ये समझना होगा कि post repair diagnose होता क्या है post repair diagnose वो functions हैं जो आपको basically repair या component को change करने के बाद में करने होते हैं क्योंकि पिछली वाली वीडियो में हमने बता है तो pre repair यानि prepare करने के पहले जो आपको diagnose करने के जो functions है वो कौनसे कौनसे होते हैं इसमें post repair में repair करने के बाद के function है मैं example के लिए बता देता हूं अगर आपको नहीं समझ में आ रहा हो तो के बाद में आपको उसको learning करनी पड़ती थी आपने गेर बॉक्स में काम किया है आपने Megatronic चेंज किया है तो उसको आपको गेर लर्निंग करनी पड़ती है इन सारे functions को हम कहते हैं पोस्ट रिपेर डाइग्नॉस अब पोस्ट रिपेर डाइग्नॉस में multiple type of functions आते हैं अब उसमें क्या-क्या functions आते हैं हम लोग क्या करेंगे कि जो सबसे common scanner है आज इंडिया में यूज किया जाता है और जो सबसे ज्यादा बिका हुआ भी है उसको में multiple variant आते हैं launch के scanner या launch-based software अब मैं launch-based software जो कह रहा हूं वो आप लोग समझी गए होंगे कि कौन से software की में बात कर रहा हूं इस software में जो भी functions आते हैं हलकि बहुत सारे functions जो है launch के software में obviously अभी आ गए है लेकिन इसमें जो functions हैं हमें यह नहीं पता होता है कि किन functions को किस इस वक्त इस्तमाल करना है देखिए जरूरी नहीं है कि अगर आपकी गाड़ी काला धुवा छोड़ रहे तो आपको DPF region rate करना ही पड़ेगा नहीं उसकी कुछ requirements होती है तो वो क्या requirements होती है पहले हम लोग उसको समझेंगे लेकिन उससे पहले हम लोग समझेंगे यह functions क्या software यूज़ करें लेकिन अगर आप नहीं भी कर रहे हैं तो आप चीज़ याद रखेगा जो functions मैं आपको दिखाऊंगा वो आपके चाहे कोई भी टूल हो एक्स टूल हो या कोई और तिंकर का टूल हो उसमें similar ही है क्योंकि एक चीज़ याद रखिए post repair diagnose का जो तरीका होता ह है वो लगबग सेम ही होने वाला है क्योंकि वो आपके टूल के हिसाब से नहीं होता है गाड़ी की requirement का हिसाब से होता है brand और model की क्या ज़रूरत है उसके हिसाब से software होता है ना कि आपका brand कुछ अलग तरीकी से software दे सकता है यह चीज़ याद रखिएगा ओके तो यहां पर देखिए आपको intelligent diagnose, local diagnosis सब आपको पता ही आप service function में चले जाते है और यहां पर एक एक करके मैं आपको explain करता हूं कि यह कब ज़रूरत परती है हाला कि बहुत से कम लोगों को पता है कि इसमें यह दिया होता है कि इस function को कब यूज करना चाहिए जैसे कि मैं example के तौर पर सबसे पहले मैं ले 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 दाओ AD Blue Reset अब AD Blue Reset मतलब जो यूरिया का काम BS6 में चल रहा है वो reset करने वाला यह function है इसके अंदर आपको पता हिए कि इंडियन गाडियों का भी आ गया है यहां पे नो software information होती है अगर आप देख पाएंगे software information में क्या होता है the operation of reset urea is needed after replacing और filling diesel exhaust fluid इसका मतलब के अगर आपने urea change किया है या urea भरा है और उस वक्त आपको अगर कोई error आ रहा है तो उस वक्त आपको AD Blue Reset करने की ज़रुरत पड़ेगी इसके अलावा AD Blue Reset करने की ज़रुरत आपको नहीं पड़ेगी अगर आप dosing module change करते हैं अगर आप temperature sensor change करते हैं अगर आप injector change करते हैं यूरिया के तो उस वक्त आपको ज़रुरत नहीं पड़ने वाली है इस चीज में आपको ये चीज ध्यान रखनी है ठीक है इसी तरह अ अगे कवर करेंगे आने वाली वीडियोस में लेकिन मैं आपको basic idea दे देता हूं ब्रेक रिसेट सबसे पहला electronic parking brake जो होते है उनके लिए इस्तमाल किया जाता है देखें यहां पर क्या देता है after replacing the brake pad you must reset the brake pad otherwise the car alarm must be performed the following cases the brake pad and brake pad where sensors are replaced the brake pad indicator lamp on the brake pad sensor circuit is short which is recovered the servo motor is replaced okay यहां पर देखें कि क्या क्या condition बताया सबसे पहले तो आपका brake pad thickness sensor होता है अगर आपने वह replace किया है अगर आपने brake pad sensor का short circuit था यह अपने brake pad चेंज किया है या फिर servo motor आता है वह आपने चेंज किया और उसके बाद आप जब पैड रिप्लेस करते हैं रिप्लेस करने के बाद motor को scanner से ही बंद किया जाता है इसको हम लोग brake pad के लिए इसके बाद यहां पर जितने भी function आप यहां पर देख रहे होंगे तो इसमें आप देखें बैटरी मैचिंग है एर लेवल सेंसर कैलिबरे यानि DPF के अंदर जमा होते हैं इसके बाद में यह क्या दिखा रहा है सच एज हाई टेंपरेचर हीटिंग कंबोशन फ्यूल एडेटिव और कैटलिस रिद्यूस प्रेशर सेंसर चेंज किया है या अपने DPF के अंदर कुछ खरावी आ गई थी उस वक करना है डिपेंड कर करता है brand to brand, model to model यही कारण है कि हम हमेशा बुलते है multi brands में आपको काम करते हैं कुछ चीजों का खास दियान रखना होता है और वह होता है कि आप जितना हो सके गाड़ी के सिस्टम को समझ जिए ठीक है तो यह वह function में आप लोगों को बता रहा हूं जिससे कि आपको यह clarity आ position sensor adaptive learning का मतलब क्या हुआ यह sensor ही अलग type का आता है ठीक है optical type sensor होता है इसको crank angle sensor कहते है वह sensor जब आप replace करोगे तब यह आपको adaptive learning करनी पड़ीगे लेकिन वह जिन गाड़ियों में आएगा उन ही गाड़ियों में इसकी ज़रत पड़ेगी इसका मतलब यह नहीं कि आप हर device होता है यहां पर आप देख सकते हो ठीक है यह जो device है यह completely अलग होता है तो आपको immobilizer reset करना है उसके लिए आपको जाना होता है immobilizer में reset क्यों बोला जाता है reset का मतलब simple सा है कि आपने किसी चीज को replace कर दिया और replace करने के बाद अब आप उसको reset कर रहे हो यानि कि पहली व यह सब कहते रहते हैं अब देखी क्या कह रहा है immobilizer to prevent the car being used unauthorized key antidep system matching must be performed तो क्या होता है कि आप अगर key change कर रहे हो तो उस time पे आपको यह चाहिए दूसरा है क्या होता है कि the car identify and authorize remote control key to normally use the car when the ignition switch key ignition switch combination यानि instrument cluster ECU BCM और remote control batteries replaced जो भी system आपके antidep system से connected होते हैं उनमें से कुछ भी replace होता है तो उस time पे आपको यह change करना पड़ता है आपने देखा ही होगा कुछ गाडियों में जो आपका instrument cluster है उसमें immobilizer connection होता है तो आपको immobilizer change करने अपना instrument cluster change करने के बाद भी आपको coding करनी पड़ती है BCM कई बार है जो coding करना पड़ता है क्योंकि antidep data जो है वहां पर होता है इस कारण से आपको change करना पड़ता है इस तरह से बहुत सारे functions यहां पर होते हैं आप लोगों को चीजे बताना चाता हूं जो है precautions यानि क्या सावधानी और किन चीजों का ध्यान रखना है आपको यह functions को prepare करने से पहले इन functions को use करने से पहले तो दोस्तों इसी के साथ मैं आप लोगों को आगे बढ़ने से पहले एक जानकारी दे देना चाता हूं कि हमारे training program जो है वो regularly चल रहे हैं आप में से किसी भी भाई को अगर training लेनी है जो vehicle diagnosis की और ECM repairing की हमारी training है वो नीचे दिएगे नंबर पे call कर सकते हैं जो भी इस वीडियो से हमको call करेंगे उनके लिए flat 10% discount मिलेगा तो प्लीज आप लोग अगर आप यह लेना चाते हैं admission तो प्लीज आप call कर सकते हैं देखें सबसे पहला जो हमारा काम होना चाहिए वो यह कि आपने जो component या ECU आपने जो replace किये है वो correctly replace किये है या जो ECU आपने change किया है वो उसका part number correct था उसका variant आपकी गाड़ी के हिसाब से ही था मैं component की बात कैसे कर रहा हूँ जैसे कि injector है तो injector में क्या एक process है आपको पहले उसकी fuel line की bleeding करनी होती है injector के cylinders कभी भी mismatch नहीं होने चाहिए यह सब पहले आपको करना पड़ेगा ताकि आप micro learning या जो injector coding करना चाहते है वो correctly कर पाए वैसे ही ECU के मामले में अगर आप BCM change क कर रहे हैं उसमें AC था लेकिन आपने जो BCM लगा उसमें AC नहीं था तो दोनों variant अलग है अब आपने जो यह लगा दिया है नया वाला इसका AC आपका बंद हो जाएगा अगर coding कर भी थी problem आपकी बाकी की solve हो जाएगी लेकिन complete problem solve नहीं होगी तो पहली चीज component and ECU replaced correctly दूसरा जो हमारा part होता है वो होता है कि जिस system में आप post repair डाइगनोस करने जा रहे हैं चाहे वो कोई भी function हो DPF regeneration हो urea reset हो आपका injector coding हो immobilizer coding हो उस function में कोई भी DTC current में नहीं होनी चाहिए अब यह DTC कौन सी बात करो में component related DTC कि आप अगर DPF regeneration करने जा रहे हैं तो engine के अंदर किसी भी तरीके के sensor का fault नहीं होना चाहिए आपका DPF से related जो differential pressure sensor होता है उसका fault नहीं होना चाहिए जैसे कि input high, input low, short circuit, short to ground इस तरीके के कोई भी fault code उस system में नहीं होने चाहिए वरना आपका reset का जो function है या post repair डाइगनोस जो है वो clearly नहीं होने वाला है तो इस चीज को ध्यान रखना ह या wiring related fault code आपका particular system में नहीं होना चाहिए जैसे आप immobilizer code कर रहे हो तो immobilizer में कोई भी circuit related, short circuit related इस तरीके के fault code नहीं होने चाहिए वरना आपका function नहीं होने वाला है इसके बाद तीसरा जो सबसे important part है read all precautions before proceeding यानि के जब भी आप कोई reset या function operate कर रहे हो ठीक है कि लेट से DPF regeneration आप करना चाहते हैं तो DPF regeneration करने से पहले हर बार आपको एक message आता है हमारे technicians का एक pattern मैंने देखा हुआ है कि वो completely उसको ignore कर देते हैं और yes no yes no करके आगे बढ़ते जाते हैं बहुत सी बार उस message के अंदर ये clear mention होता है कि conditions क्या है ठीके अगर वो conditions match नहीं होती ह है तो वो function आपका operate होने वाला नहीं है successful होने वाला नहीं है simply आप क्या करेंगे आप scanner को blame करना शुरू कर देंगे कि आरे इसके अंदर कुछ होता नहीं है ठीक है मैं दिखाता हूँ किस तरीके के message होते हैं आपके तो यहां पर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके के precautions messages आपको आते हैं information या फिर उसको notes कहते हैं ठीक है जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हो injector rate adjustment बैटरी रिजिस्टर बैटरी रिप्लेश्मेंट लर्निंग वॉलवर्ट्रॉनिक fuel consumption display यह सारे function जो है वो आपको special function में adaptation में या फिर आपको calibration जैसे functions में मिल जाते हैं okay idle speed adjustment अगर यहां पर देखते हैं या injector rate adjustment में देख लेता हूं यह देखिए जो info का जो आपको दिखाए दे रहा है यहां पर fault codes are stored in fault code memory it is recommended to correct the fault before carrying out the matching procedure क्या लिखके वेजा उसने कि भाया ECM के अंदर एक fault code है पहले जाए उसको clear कीजिए उसको solve कीजिए उसके बाद यह कीजिए ठीक है अब यह क्या दिया है the stored adjustment values are read in the next step okay यह देखिए इसने क्या किया values आपको दिखा दिया लेकिन यहां पर catch है क्या उसने पहला ही message दिया था कि fault code delete करना आपको और उसने बताया भी था कि fault code है उसके अंदर अब यह तो demo है इसलिए आगे जा रहा है otherwise गाड़ी में आगे जाता भी नहीं अब यह are the adjustment value to be read out from the replace engine नहीं मैं क्या करूंगा पहले no करके back जाओंगा और पहले में fault code delete करूंगा तो सबसे पहले read fault code किया देखिए यहां पर communication circuit दिखा रहा है अब मैं इसको clear fault code कर देता हूं किया अब वापस में special function में जाओंगा और वापस special function में जाके injector rate adjustment देखो यहां पर दिखा दिया message okay next यह बता रहे कि next step में आपको read करेगा जैसे read करके दिखा दिया okay किया मैंने यहां पर are the adjustment value to be read out from a replace engine वो बोल रहा है कि ECM जो पुराना वाला था उसमें से read करना है क्या मैंने बोला नहीं okay यहां पर देखे मुझे दे दिया यह क्या बोल रहा है मुझे 1234 अगर आपको मुझे एक number cylinder में डालना है यहां पर 6 cylinder दिये इसलिए आपको 8 point दिख रहें तो यहां पर देखे 1 का मतलब क्या हुआ आपको एक number में डालना है तो 1 पर click किया यहां पर note only few values are stored in this engine control module the flow value is the lower digit number sequence of the injector only flow values are stored यानी कि engine का जो flow value है वही यहां पर store किया जाएगा ओके किया यह मुझे number मांग रहा है जो भी आपका number होता है वहां पर डाल सकते हो मैंने cancel किया अब लास्ट में किया था मुझे यहां पर मुझे end दिया मैंने क्या किया इसको एंड कर दिया ओके अगर आपने सारे precautions follow किये है तो आपको कोई problem आने वाली नहीं है गाड़ी के अंदर लेकिन अगर आप जो precautions है जो सावधानी उसने बताई थी अगर आप उनको follow नहीं करते हैं तो कई बार आप ECU या फिर उस पूरे system को खराब कर बैठते हैं और यह इसको हमको याद रखना है वो यह है कि आपको बिल्कुल भी अगर कोई function आप कर रहे हैं तो इसको बीच में नहीं रोकना है एक्जामपल आप steering calibrate कर रहे हैं और अगर steering calibrate करते वक्त बैटरी लो थी scanner बंद हो जाए तो उस case में क्या होगा ना पूरा का पूरा setting भिगर जा तरीके से चार्ज होना चाहिए अगर यह function यूज करने के लिए आपको online जाना जरूरी है उस case में आपका wifi का network सही होना चाहिए क्योंकि अभी क्या है कि ज्यादा तर coding और programming वाले जो function इस scanner के जरीए वो online होते हैं और online में अगर आपका data fluctuate करेगा तो यह याद रखिए कि ज chances हो जाते हैं इसी कारण से हो सके तो अवाइड कीजिए कि आप अपना hotspot यूज करें अगर आपके वाइफाय है आप सही conditions में है जहां पर wifi अविलेबल है high speed वहां पर यह functions कीजिए दूसरा एक tip में और आप लोगों को देना चाहता हूं बीच में तो रोकना नहीं है लेकि कुछ देर तक rest करने दीजिए उसके बाद आप देखिए कि यह जो problem आपकी थी वह कहीं पर बिगडी तो नहीं है अगर आप online programming कर रहे हैं या coding कर रहे हैं तो उस case में ignition बंद करके आपको scanner और निकाल दीजिए और battery का negative terminal थोड़ी देर के लिए निकाल के रखिए इससे क्या management बहुत जादा फर्क पड़ता है लेकिन इससे अगर आप यह करते भी है तो इससे कोई नुकसान नहीं होने वाला अगर आपको फायदा नहीं भी हुआ तो ठीक है चार हो गए इसके बाद पांचवा जैसे ही आपका complete हो जाता है यह यह जो last function है यह जो last step है precaution का और कोई भी नहीं करता है इसको इसका reason में बताता हूं क्यूंकि हमको इसके education नहीं मिली है ठीक हमको इसके training नहीं मिली है system किस तरह काम कर रहा है क्या उसके requirements है आपने कोई भी reset function किया है या coding या programming जो भी आपने किया है उसके बाद आपको क्या करना चाहिए कि ignition बंद कर दीजे ignition बं किये या 30 second भी आप रूख सकते हैं इससे क्या होता है system जो है पूरी तरह से अपने आपको ready कर रहा होता है हम क्या करते हैं जैसे ही मैंने DPF regenerate करके complete हो गया मैं scanner निकालता हूं और engine start कर देता हूं इसमें क्या होता है कि system को rest करने का time नहीं मिलता है और वो problem कई बार वापस आ जाती है आपके ECU को time चाहिए होता है information को process करने के लिए क्यूंकि आपके ECM के अंदर एक processor होता है वो processor को थोड़ा time चाहिए होता है यह बहुत जादा time नहीं है 30 seconds से 1 minute का time चाहिए होता है उसको process करने के लिए अब अगर आप यह process करने का time उसको दे देते हैं तो यह पक 2 seconds के लिए engine बंद कर दीजिए ignition भी बंद कर दीजिए चावी भी निकाल दीजिए उसके बाद आप start केजिए तो यह वही function है जिससे कि आपके ECU को process करने का time मिल जाता है महिंद्रा के मामले में 2 seconds होता है जितनी बड़ी गारियों का system जितना बड़ा ECU जितना बड़ा काम आपने किया है उसके इसाब से time लगने वाला है यह time 30 seconds से लेकर एक मिनट तक का हो सकता है आप और ज्यादा देर तक देना चाहें तो कोई problem नहीं है अच्छी बात है तो यह चीज़ को याद रखना है तो इन 5 precautions को आपको याद रखना है pre repair diagnose करने के time पे इस तरह से जो भी function आप इस्तमाल करेंगे या आप काम करेंगे उसके उपर वो बहुत ही accurate होंगे correct होंगे और आपकी तरफ से गाड़ी में problem नहीं आएगी दोस्तों मैं हमेशा सबको बोलता हूं कि हमारा आज भी challenge यही है कि हम गाली ठीक करें कि नहीं करें वो तो secondary बात है लेकिन हमारी तरफ आपसे गाड़ी में कोई problem नहीं आनी चाहिए दूसरा यह चीज की बहुत सारे ऐसे functions होते हैं जो कई बार हमें नहीं पता होता है तो उसके लिए कुछ fault code बनते हैं वह fault code किस तरीके के होते हैं आप लोग screen पे पीछे देख सकते हैं मैं उसको पूरा डाल देता हूं उन fault code स से ही decide किया जाता है कि यह function में यह काम करना पड़ेगा एक्जामपल DPF के लिए आपने देखा है suit mask का error आता है वहां पर कोई wiring और circuit related error नहीं आता है वैसे ही अगर आप VW audio score में काम करें तो आपको basic setting या adaptation related fault code आते हैं वह सारे post repair diagnose के लिए होते हैं कई बार क्या होता है कि कु से ही हमको पता लगाने कि इसके अंदर क्या काम करना होगा एक चीज याद रखिए आप internet का सहरा ले सकते हैं लेकिन अगर आप हर fault to fault काम करेंगे तो आपको internet का सहरा हर बार नहीं लेना पड़ेगा आपको इसका अंदाजा भी आ जाएगा और आपको expertise भी मिल जाएगी कि इसको कैसे काम किया जाता है ठीक है दोस्तों तो आज का जो वीडियो था वो सिर्फ introduction था जिसमें हमने 5 important बाते बताई पोस्ट रिपैर डागनोस से लेकर इसके बाद जो next जो वीडियो आएंगे पोस्ट रिपैर डागनोस के लिए वो एक-एक function को explain करेंगे example जैसे कि injector coding ह या micro learning है तो उसको किस तरह किया जाता है उसकी ज़रुरते क्या होती है उसको करने से पहले आपको mechanically किन चीजों का ध्यान रखना है या component related किन चीजों का ध्यान रखना है करने के बात किन चीजों का ध्यान रखना है हम कोशिश करेंगी कि अगर उसका एक proper video हम बना पाए ग लेकिन more or less, ज्यादा तर software में post repair diagnosis का procedure सेम ही होता है, आप चाहे Indian brands ले लिजे, चाहे American brands ले लिजे, चाहे European brands ले लिजे, उन गाड़ियों में वो function दिया गया है, एक और एक चीज याद रखिये, कि ऐसा नहीं होता है, कि अगर 2015 की गाड़ी में कोई एक function था, तो वो 2023 की गाड companies बहुत सारे नए functions develop करती है, adapt करती है, और वो आपको गाड़ी में देती है features को, यही कारण है, जो हम लोग बार-बार बोलते हैं कि companies जो है, वो regular अपने brand और model में अपग्रेडेशन कर रही है, as a technician हमें भी regular education की जरुरत है, continuous education की जरुरत है, जो हम इंडिया में बनाने की को आपको लाइक कीजिए, इसको अपने friends के साथ share कीजिए, मैं आपको बता देता हूं कि ऐसा video इंटरनेट पर आपको नहीं मिलने वाला है, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग topic to topic जाएंगे, एक एक वीडियो दो-दो functions के उपर dedicated होगा, जैसे अगर हम लोग ने एक में injector coding और करेंगे, उसके लिए हमें आपके मदद की जौरत पड़ेगी, तो दोस्तों अगर आप लोगों ने पिछला वीडियो नहीं देखा हो, तो आई बटन पर ये वीडियो दे दिया हो है, हमारे वाकी के जो वीडियो है, वो हमारे चैनल पर आप जाके देख सकते हैं, बिलीव में आपका फायदा ही होगा, ठीके दोस्तों, तो इसी के साथ साथ मैं आप लोगों से विदा लूँगा, थैंक्यू सो मच, ये वीडियो देखने के लिए जैहिन,